जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। इस YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि छत्तीसगढ़ वन विभाग में वन रक्षक की 1484 पदों पर भर्ती प्रक्रिया वर्तमान में चल रहा है। इसकी नया अपडेट आया है। विभाग द्वारा एक नया पत्र जारी कर इस भर्ती प्रक्रिया के संबंध में अपडेट किया गया है। तो छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट गार्ड के समस्त उम्मीदवारों के लिए यह अपडेट जानना जरूरी है, यह वीडियो देखना चाहिए। तो वीडियो में अंतिम तक बने रहें और यदि आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। वन रक्षक के 1484 रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु टेक्निकल बीट खोलने की सूचना विभाग द्वारा जारी किया गया है। वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में कुल 1484 पदों पर वन रक्षक की सीधी भर्ती हेतु शारीरिक माप जोख एवं दक्षता परीक्षण के लिए निविदा आमंत्रित की गई थी। दिनांक 22 जुलाई 2024 को दोपहर 3 बजे तृतीय तल कक्ष क्रमांक TR11 में इस भर्ती प्रक्रिया में वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में कुल 1484 पदों पर वन रक्षकों की सीधी भर्ती हेतु शारीरिक माप जोख एवं दक्षता परीक्षण के लिए निविदा आमंत्रित की गई थी। दिनांक 22 जुलाई 2024 को दोपहर 3 बजे तृतीय तल कक्ष क्रमांक TR11 में निविदाकारों से प्राप्त निविदाओं को शासन द्वारा गठित समिति के समक्ष टेक्निकल बीट खोली जाएगी। निविदाकार निर्धारित समय में उपस्थित रहने का कष्ट करें, ऐसा पत्र जारी कर अपडेट किया गया है। इस भर्ती प्रक्रिया में मैं शुरू से लेकर अंतिम तक लेटेस्ट अपडेट तक आप लोगों को इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा। दोस्तों बने रहें। 27 जून 2024 को वन रक्षक भर्ती प्रक्रिया में वन रक्षकों के लिए उम्मीदवारों की शारीरिक माप जोख एवं दक्षता परीक्षण के लिए निविदा आमंत्रित किया गया था, जो कि 22 जुलाई 2024 को दोपहर 3 बजे शासन द्वारा गठित समिति के समक्ष टेक्निकल बीट द्वारा टेक्निकल बीट खोली जाएगी, जिसमें समस्त निविदाकार निर्धारित में उपस्थित रहने हेतु उल्लेख किया गया है। इसके पहले आपको बता दूं कि यह भर्ती प्रक्रिया छत्तीसगढ़ वन विभाग में फॉरेस्ट गार्ड के 1484 पद के लिए 20 मई 2023 से 11 जून 2023 तक प्रथम में आवेदन फार्म भरने के लिए खुला था। कई उम्मीदवारों ने फार्म नहीं भर पाए थे। जो फार्म भरे थे वह किसी कारणवश निरस्त हो गया या अपात्र हो गया था। उन्हें 12 जून 2024 से 1 जुलाई 2024 तक पुनः आवेदन फार्म भरने के लिए मौका दिया गया था। और यह राजनीतिक कारण भी है दोस्तों। यह जो समय बीता एक साल, यह पुराने शासन से नए शासन बदलने में कई प्रकार की तकनीकी समस्या आती है। तो यह खुशखबरी है कि यह भर्ती प्रक्रिया पुनः एक बार चालू हो गया है और आवेदन फार्म 1 जुलाई 2024 तक पुनः आवेदन फार्म भरे गए हैं। उम्मीदवारों के शारीरिक माप जोख एवं दक्षता परीक्षण के लिए 21 जून 2024 को निजी संस्थाओं से निविदा आमंत्रित किया गया था, जिसके लिए 4 जुलाई 2024 को प्री बिड मीटिंग भी हो चुका है और इसकी अगली कार्यवाही 22 जुलाई 2024 से 23 जुलाई 2024 तक प्रथम राउंड का बिडिंग कार्यवाही होगा, जिसमें 22 जुलाई 2024 को बिड सबमिशन के लिए ड्यू डेट जारी किया गया था। इसमें प्री बिड मीटिंग होना था 4 जुलाई 2024 को 2:30 बजे, जो कि हो चुका है। और due date of submission of bid देख सकते हैं 22 जुलाई 2024 को रखा गया है। और due date of opening of technical bid के लिए 22 जुलाई को ही है 3 बजे। दोस्तों, यदि प्रथम राउंड का निविदा से कोई निजी संस्था का चयन नहीं किया जाता है तो उसके लिए द्वितीय राउंड का निविदा का भी डेट रखा गया है, जो कि इसके लिए 13 अगस्त 2024 को सबमिशन ऑफ बिड का डेट है। और ओपनिंग ऑफ बिडिंग डेट के लिए 13 अगस्त 2024 को 3 बजे का डेट रखा गया है। और ओपनिंग ऑफ फाइनेंशियल बिड का डेट है 4 अगस्त 2024 3 बजे का समय निर्धारित किया गया है। प्रथम राउंड और सेकेंड राउंड की निविदा फेल हो जाने पर, कोई निजी संस्था का चयन नहीं किए जाने पर तृतीय राउंड का भी निविदा का प्रावधान रखा गया। तो ड्यू डेट ऑफ सबमिशन के लिए डेट है 23 अगस्त 2024 को और due date of opening of technical bid के लिए 23 अगस्त 2024 2 बजे, ओपनिंग ऑफ फाइनेंशियल बिड 23 अगस्त 2024 4 बजे। पत्र से यह तय होता है दोस्तों कि यह निविदा प्रक्रिया जो है 23 अगस्त 2024 तक कंप्लीट हो ही जाएगा, हर हाल में हो जाएगा। इसके बाद शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए समय निर्धारित विभाग द्वारा किए जाएगा। इस प्रकार प्रथम में फॉर्म आवेदन मंगाए गए थे। इसके बाद उम्मीदवारों की शारीरिक परीक्षण एवं दक्षता परीक्षा के लिए संविदा निविदा का प्रकाशन किया गया था। और इसके बाद एक बार निविदा संस्था की चयन कर लिए जाने के बाद उम्मीदवारों को शारीरिक माप जोख और दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। इसमें 4 तरह के परीक्षा होंगे। शारीरिक माप जोख में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि वन रक्षक के पद के लिए न्यूनतम शारीरिक मापदंड स्टैंडर्ड निम्नानुसार होगा। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए अनुसूचित जनजाति हेतु 152 सेंटीमीटर की ऊंचाई होना चाहिए और अन्य वर्गों के लिए 163 सेंटीमीटर। इसी वर्ग में महिला अभ्यर्थियों को 145 सेंटीमीटर की ऊंचाई और अन्य वर्ग के लिए 150 सेंटीमीटर की ऊंचाई मांग किया गया है। और इसके बाद सीना का भी नापा जाएगा, जिसकी न्यूनतम 79 सेंटीमीटर आना चाहिए, जो कि सीना फुलाव के बाद 5 सेंटीमीटर आना चाहिए समस्त वर्गों के लिए। और सीना मापने के लिए महिला अभ्यर्थियों से को छूट रखा गया है। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के अभ्यर्थियों को सीने के फुलाने संबंधी शर्तों को शिथिल किया गया है। महिला अभ्यर्थियों को सीना माप, सीने फुलाव को मुक्त रखा गया है। चयन प्रक्रिया में 4 प्रकार के फिजिकल दौड़ भाग कराए जाएंगे, जिसमें 200 मीटर की दौड़ 25 अंक का, 800 मीटर की दौड़ 25 अंक का, लंबी कूद 25 अंक का, गोला फेंक 25 अंक का होगा। कुल 100 अंक का परीक्षा होगा। इसके बाद लिखित परीक्षा होगा। दोनों प्रकार के दौड़ प्रतियोगिता के लिए एक एक प्रयास दिए गए हैं। 200 मीटर की दौड़ के लिए पुरुष वर्गों को अधिकतम 25 अंक 24.50 सेकंड से या उससे कम समय में 200 मीटर की दौड़ एक प्रयास में पूरा करना होगा पुरुष वर्गों के लिए।
और उसी में महिला वर्ग के लिए 28.50 सेकंड या उससे कम का समय दिया गया है 25 अंक सबसे अधिक अंक अर्जित करने के लिए। दोस्तों यह समय कोई बहुत ज़्यादा नहीं दिया गया है और बहुत ज़्यादा कठिन भी नहीं है। जो लगातार प्रयास कर रहे हैं, दौड़ भाग कर रहे हैं, जो दौड़ रहे हैं, लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, उसके लिए 24.50 सेकंड या उससे कम समय में भी 25 अंक अर्जित अंक प्राप्त कर सकते हैं। 200 मीटर की दौड़ एक प्रयास में क्लियर कर सकते हैं। 800 मीटर की दौड़ है जो कि एक प्रयास में क्लियर करना होगा, अधिकतम अंक 25 अंक है। इसके बाद 800 मीटर की दौड़ है जो कि एक प्रयास में क्लियर करना होगा, अधिकतम अंक 25 अंक है। 2 मिनट 10 सेकंड से कम में 25 अंक दिया जाएगा। उसी में महिला वर्गों को 3 मिनट से कम समय में 800 मीटर की दौड़ पूरा करने पर महिला वर्गों को 25 अंक दिया जाएगा। लंबी कूद के लिए 3 प्रयास दिया गया है। 5.5 मीटर से अधिक दौड़, अधिक लंबी कूद लगाने पर 25 अंक दिया जाएगा। दोस्तों गोला फेंक के लिए भी 3 प्रयास का दिया गया है। पुरुष वर्गों के लिए 7.26 किलोग्राम का गोला होगा, महिला वर्गों के लिए ये 4 किलो का होता है। गोला फेंक में पुरुष वर्गों को 9 मीटर 25 अंक अर्जित करने के लिए फेंकना होगा और महिलाओं को 8 मीटर या उससे अधिक फेंकना होगा 25 अंक के लिए। से 8.99 मीटर तक फेंकने पर 20 अंक दिया जाएगा पुरुष वर्गों को और 7 मीटर से 7.99 मीटर तक गोला फेंकने पर 20 अंक दिया जाएगा। तो यह हुआ दोस्तों उम्मीदवारों के लिए शारीरिक मापजोख और शारीरिक दक्षता परीक्षा। इसके बाद लिखित परीक्षा होगा। इसमें शारीरिक दक्षता परीक्षा में एक मेरिट लिस्ट जारी की जाएगा, जिन्होंने जो सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त किया है। कुल पद 1484 गुणा 15 अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा लिखित परीक्षा के लिए। लिखित परीक्षा भी 100 अंक का होगा। लिखित परीक्षा भी 100 अंक का ही होगा, जो कि शारीरिक दक्षता परीक्षा के 15 गुणा आवेदकों को बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा भी 100 अंक का ही होगा, जो कि इसमें देखिए नियम में साफ साफ लिखा है। शारीरिक दक्षता परीक्षा के परिणाम के आधार पर प्रावीण्य सूची, मेरिट लिस्ट जाति वर्गवार तैयार की जाएगी तथा इस लिस्ट से केवल विज्ञापित पदों की संख्या के अधिकतम 15 गुणा आवेदकों को लिखित परीक्षा में भाग लेने का अवसर प्रदान किया जाएगा। एक अंक, एक समान अंक, अधिकतम अंक प्राप्त करने वाले समस्त अभ्यर्थियों को अगले चरण की पात्रता होगी, भले ही संख्या 15 गुणा से अधिक हो जाए। इसके बाद बोनस अंक का भी बात किया गया है। उम्मीदवारों को नीचे उल्लेखित शीर्ष की विशेष योग्यता हेतु प्रत्येक शीर्ष में 5 बोनस अंक दिए जाएंगे। एनसीसी में दिया गया है, राष्ट्रीय स्तर पर खेलकूद प्रावीण्यता में दिया गया है, टीम स्पर्धा में केवल विजेता और उप विजेता को दिया गया है।
व्यक्तिगत स्पर्धा में प्रथम 3 स्थान प्राप्त खिलाड़ियों को ही बोनस अंक की पात्रता होगी। लिखित परीक्षा और शारीरिक परीक्षा के साथ साथ 10 अंक बोनस अंक मिलेंगे, जो कि अहम अंक हो सकते हैं चयन के लिए। चयन सूची इस प्रकार से तैयार होगा कि शारीरिक दक्षता परीक्षा 100 अंक, लिखित परीक्षा 100 अंक, अब बोनस परीक्षा बोनस अंक 10 अंक के आधार पर चयन सूची, अंतिम चयन सूची जारी होगी। इसके बाद पैदल चालन के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें पुरुष उम्मीदवारों को 4 घंटे में 25 किलोमीटर और महिला उम्मीदवारों को 4 घंटे में 14 किलोमीटर की दूरी पूर्ण करनी होगी। इस परीक्षा के लिए कोई अंक नहीं होंगे, लेकिन निर्धारित समय अवधि में 25 किलोमीटर और 14 किलोमीटर की दूरी पूर्ण करनी होगी। यह पैदल चालन की प्रक्रिया यदि कोई अभ्यर्थी पूरा नहीं कर पाता है तो वह भर्ती प्रक्रिया में अपात्र कर दिए जाएंगे। अब इसके अलावा मैं यह PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग देख लेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि दोस्तों कि आप लोग लगातार वन रक्षक भर्ती प्रक्रिया के उम्मीदवारी के लिए अपना दावा मजबूत करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे होंगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा के साथ साथ लिखित परीक्षा का भी तैयारी आपको करना होगा। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों कि आप लोग कुशल मंगल होंगे, अपनी तैयारी जोर शोर से कर रहे होंगे और समय बहुत ही कम है। देख सकते हैं कि 23 अगस्त 2024 को यह पूरा हो जाएगा निविदा प्रक्रिया। उसके बाद आप लोग को अगली परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। तो अगली वीडियो तक के लिए आप लोगों को धन्यवाद। जय हिंद।